पानी के लिए इतनी भीड़ लगी है, देखो यहाँ पे। पानी आ रहा है क्या?
हाँ पानी आ रहा है क्या?
कितना पानी आ रहा है?
पानी के बहुत कहाँ आ रहा है पानी? समस्या। कहाँ आ रहा है ये पानी?
जब से बारिश हुई तब से तेज आ रहा है पानी थोड़ा।
हाँ काफी तेज आ रहा कहाँ आ रहा है
समस्या का सोल्यूशन हो गया अब।
दो दो बर्तन आ रहा है।
बर्तनों की लाइन लगी है। बंद हो जा रहा है? कितनी देर तक आ रहा है?
आधा घंटे।
आधा घंटा भर जाता है सबके लिए पूरा। <laughs> कम हो जाता है। दादी पानी भर दिया?
पहले भर दिया रात को दो बजे।
काम में मन नहीं लग रहा है?
रात को दो बजे भर दिया पानी का करने।
नंबर लगाना पड़ रहा है सबको। वहाँ पे लाइन लगी देखो। और ये देखो हमारे हाथ में है मुआले और ये आटे का गोला, ये बैलों के लिए है। हाँ। अब इनको लगाना है इनके मुंह पे ताकि ये घास नहीं खाए और जल्दी जल्दी चले जाए। ये ऐसे लगा दिया इसके मुंह पे, ये देखो। हाँ, और ये अभी चरेंगे नहीं तो जल्दी जल्दी जाएंगे। और इस पे भी ये अभी ऐसे बांधे हैं, इस ये वाइट वाला राइट में और ये लेफ्ट में, ऐसे जोतना है इनको। और ऐसे ही बांधते हैं घर में भी, लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन, तब ये सही से चलते हैं खेतों में। हेलो फ्रेंड्स, kese ho ap log? आशा करता हूँ कि आप लोग जहाँ भी होंगे स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो pahadi bhai YouTube channel में आपका स्वागत है। और अभी हम आ चुके हैं अपने खेतों में और मैं ले जा रहा हूँ बैल। तो आज हम खेती करेंगे और हल लगाएंगे यानी कि। तो यहाँ से देखने का नज़ारा एकदम दिलचस्प हो रखा है। ऊपर गांव है हमारा, प्यारा सा थापला गांव। तो एक बार एंगल दिखाते हैं आपको यहाँ। और अभी जो है पीछे धूप भी आ रही है, पीछे धूप आ रही है तो मस्त लग रहा है। सूरज अभी अभी उग रहा है, अभी मॉर्निंग के साढ़े छः बज रहे हैं। इधर के ये खेत बोए हुए हैं, ये देखो आजकल इधर खेती चल रही है, खेतों को बोया जा रहा है और हम भी जा रहे हैं खेतों को बोने। तो चले अभी आजकल अपने उत्तराखंड में सुबह सुबह जो है कड़कती धूप पड़ रही है और शाम को जो है बारिश आ जा रही है, काफ़ी तेज़ी से बारिश आ रही है, ऐसा सीन चल रहा है आजकल। और अभी तो जो है हल्की हल्की धूप पड़ रही है और ठंडी ठंडी हवा भी चल रही थी थोड़ी देर पर। हमें जल्दी आना था खेतों में, लेकिन हम जल्दी नहीं आ पाए आजकल क्योंकि धूप लग रही है और हमें जल्दी आना था। लेकिन नाश्ता वास्ता करके आ गए हम और इनको भी जो है घास वगैरह दे के आए हैं और इनके लिए वो पिंडा होता है आटे का, उसको पिंडा बोलते हैं, जो मैंने इनको खिलाया था, उनको इनको भी दे के आए और इनका भी थोड़ा नाश्ता हो गया और घास है इनका नाश्ता, तो इनको घास भी दे दिया। अभी यहाँ पे सूरज है कसानी गांव के ठीक ऊपर और ये अपना गांव ऊपर। अभी खेत में आ गए हैं और हल हमने यहीं रखा था, हल नहीं आए थे हम, तो हल यहीं था, सेफ रहता है। और लेकिन जो यहाँ से निचला होता है जो कि ज़मीन में घुस के जिसे हम बातें हैं, उसको हम घर ले गए थे। उसका चोरी का डर रहता है खेतों में अगर हम हल छोड़ देते हैं तो। और अभी इनको जोतते हैं, फिर दिखाएंगे आपको कि किस पार्ट को क्या बोलते हैं। ये राइट साइड का है और ये लेफ्ट साइड का, दाएं बाएं ऐसे कॉम्बिनेशन रहेगा तो तभी सही चलेंगे। और ऐसे ही लग जाते हैं, जब खेत में पहुंचते हैं तो ऐसे लग जाते हैं बैल, कोई भी बैल हो तो उन्हें पता समझ जाते हैं वो कि हमें इस तरह से लगना है। ये दोनों बैल जोत दिए हैं, इन पे ये धागा बंधा रहता है, इसको बोलते हैं जू। ये जो इनके कंधे पे रखा हुआ है और यहाँ से धा, धागा लपेट के दो लकड़ी लगा के फिर इस तरफ से मैंने धागा, ये जो रस्सी है इसको यहाँ से और हल्का बांधना है इसको, कभी बैल तेज़ी से भाग जाते हैं, गिर जाते हैं तो ये खुल जाता है अपने आप और फिर सेफ रहते हैं, तो इसको हल्का बांधना पड़ता है। और इसको भी वैसे ही सेम, और इसको लठुड़ बोलते हैं इसको, ये जो जा रहा है ये है लठुड़ और ये ये हल है। और इस पे अभी जो मेन पार्ट है, हाँ ये जू है, और इस पे अभी मेन पार्ट लगेगा जिसको बोलते हैं निसड़ू, वो ये रहा।
आगे आगे का जो है।
और इस पे हमने ये लकड़ी के ये मारने ठोकने, इस पे चोले बोलते हैं इनको हमारी पहाड़ी भाषा में। देखो मम्मी कैसे लगाती है।
ठीक छ ये मिजान पर बिठा दे पैर खड़ करे है।
इनको जोत दिया है और इन पे हल पे निसड़ा भी लगा दिया है। अब ये चलने के लिए तैयार है, खेत को बोने के लिए तैयार है। लेकिन उससे पहले बीज, क्योंकि हम खेतों को बो नहीं रहे हैं, बहुत बीज बोते रहे हैं, तो बीज है इधर, तो ये है बीज, ये देखो कोदा बोलते हैं इसको और मंडुआ। तो इसकी काफ़ी अच्छी रोटी बनती है, खाई होगी आपने। और ये चूहा, ये देखो, जो शरारतें करता है, हमारा सामान वामान कराता है, वो वाला नहीं, वो वाला चूहा नहीं। और ये गैत, ये वाली, ये देखो गैत। और ये रयास, बंदरों को ये बहुत पसंद है, बंदर खाते हैं इनको। और इनकी पकौड़ी बनती है, काफ़ी अच्छी पकौड़ी बनती है इनकी। अरे मांस है ये, और ये मिर्च इस वाले खेत के लिए, ऊपर भी छोटा खेत है यहाँ पे, उसके लिए। ये तो इतना सारा बीज है और अलग अलग खेत में बोतना है इनको, क्योंकि खेत के हिसाब से चलता है, खेत के हिसाब से बोना पड़ता है। और कद्दू के बीज भी थे इधर, ये कद्दू के बीज भी है, देखो देखो बहुत कुछ है इसमें, मटर वगैरह। ये मटर तो घर में बोतेंगे, मटर भट्ट भट्ट है वो, मटर नहीं है, मैंने गलती से मटर समझे, भट्ट है ये देखो। अब तो नहीं देखने को मिलते भट्ट, इनको भूज के खाते हैं जब बारिश आती है, और इनको तवे में भूज के खाते हैं तो काफ़ी मज़ा आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ये भी तैयार है, हम भी तैयार हैं। तो चलिए, मम्मी अभी ऐसे ऐसे करके हाथ से बीज डाल रही है इसमें, और बीज डाल दिया है। तो अब मैं स्टार्ट करता हूँ, चले। अभी अगर बैल सही रहे तो जल्दी जल्दी बोया जाता है। और अभी मम्मी हल लगा रही है, तो मैंने सोचा मम्मी को दे दीजिए और आपको दिखा देते हैं। इतना बो दिया है आधा। वो देखो वहाँ पे पत्थर दिख रहा है ना, वो वाड़ होता है, यानी कि आपकी खेत की सीमा वहाँ तक सीमित है, आपका खेत वहाँ तक है। ये बैल है ना जो, ये हमारे नहीं है, ऊपर चाचा जी है मेरे, उनका है। और अमनदीप रावत एक कमेंट कमेंट करते हैं मेरी वीडियो में, मेरे भाई है छोटे, उन्हीं के बैल है तो वो पहचान देंगे इनको कि हमारे बैल है ये। ये देखो, अगर उन्होंने देखे होंगे तो ये उनके बैल है, तो देख लो अमन अमन रावत। और चाचा जी भी देखते हैं वीडियो, तो चाचा जी भी पहचान लेंगे कि कौन सा बैल हमारे किस साइड का है और कौन सा बैल किस साइड का है। ऐसा आपको कमी दिखाई दिखाई देगा कि जो महिलाएं होती है वो खेती करती हैं, हल वगैरह लगाते हैं। हमारे इस साइड को, इधर को महिलाएं कम ही लगाती हैं हल, तो मम्मी भी काफ़ी अच्छा हल लगाती है। ये देखो, वाह मम्मी वाह, प्राउड ऑफ यू। जब भी हम खेत में आते हैं तो मैं और मेरी मम्मी आते हैं, जब हमें खेत में काम वगैरह करना होता है, हम साथ मिलकर करते हैं काम। देखो मोड़ना भी आता है मम्मी को, सीखे मम्मी पहले। मम्मी कहाँ सीखा?
पहले से ही सीखा मैंने, अपने पापा के साथ बात की।
अपने गांव में, अपने पापा के साथ?
पापा के साथ सीखा ना मैंने।
अच्छा, मम्मी ने अपने पापा के साथ सीखा है।
मम्मी को भी देख लिया कितना अच्छा हल लगा रही है। और अभी हमें पाँच छः खेत और बोने हैं तो फिर लेट हो जाएगा। तो अभी हम जल्दी जल्दी बोते हैं, फिर आपसे बात करेंगे। कुछ कुछ बीच बीच में आपसे बातें करते रहेंगे, आपको बताते रहेंगे। अभी ऐसा है कि बारिश चल रही है लगातार तो खेत जो है हार्ड नहीं हो रखे हैं, सॉफ्ट से हो रखे हैं और बाने में काफ़ी आसानी हो रही है आजकल। तभी तो लोग, सब लोग बाहर हैं आजकल। ऊपर मेरे दोस्त भी आ रखे हैं, वो भी बाहर हैं। तो आजकल खेतों को बो रहे हैं, काफ़ी अच्छी है और मम्मी काफ़ी अच्छा हल लगा रही है यार। देखो तो अभी हमें जो है टाइम हो जाएगा, हमें धूप लगने वाली है तो हमें जो है पाँच छः खेत और बोने हैं। तो आपको बीच बीच में मिलेंगे और बताएंगे आपको कि खेत कैसे हो रहे हैं और कैसे हम बा रहे हैं इसको। तो मिलेंगे आपको थोड़ी देर में। अभी मम्मी इसमें बीज बो रही है, जो अपना मंडवा होता है वो लास्ट में डालते हैं, आगे भी डालते हैं लास्ट में भी। और अब इसमें जोल देना है। जब कहीं हम गेहूं मिर्च ये बूतते हैं तो इसमें जोल देना पड़ता है और कुछ कुछ में नहीं देना पड़ता, तो जोल ऐसे देते हैं। चलो चल चल ऐसे इसको ऐसे, ये देखो इसमें पैर रख के और बराबर से इसको ऐसे करके चल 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 चल। थोड़ी देर बाद एक खेत जो है देखने लायक होगा जब ये बराबर हो जाएगा। जोल दे के ये खेत जो है बराबर हो गया एकदम मस्त। कभी हम छोटे थे तो इसमें बैठ जाते थे और जो पीछे होते थे हल लगाने वाले वो बैलों को भगाते थे, तो काफ़ी मज़ा आता था इसमें। आप लोग कभी बैठे हो इसमें, ऐसे जोल दिया आपने बैठ के इसमें? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो चलिए ऊपर वाले खेत में चलते हैं। अभी दो तीन खेत बो के हम इस खेत में आए हैं जो कि हमने पिछली बार कुदाल से बोया था, और रोहन भी हेल्प करने के लिए आ गया है हमारे साथ। अब एक दो खेत रह गए हैं, उसके बाद हम घर चलेंगे। अभी ये वाला और यहाँ पे छोटा सा खेत रह गया। अरे रोहन सिंह क्या हुआ, सुस्त हो गया, थक गया है? अगर ते जुदे जाल बोल दो जगम तक पूर्ण पैदल एक बिना क्या बात करते।
एक बिना। जिसका काम जिसको साजे दूजा करे तो ढोलक बाजे।
वाह यार क्या शायरी मारी है रोहन ने। ओ, और ये रहा गांव और यहीं पे रह गया, उसके बाद हम घर चलेंगे। वहाँ पे भी एक खेत छोटा सा ना, बस ये वाला खेत रह गया लास्ट। तो आपको आज की खेती हमारी कैसी लगी, आज का काम कैसा लगा, तो video में कमेंट करके ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और video को लाइक ज़रूर करना।